जय माता दी। आप लोग देख रहे हैं Jammu Parivartan, मैं हूं आपके साथ नरेंद्र सिंह ठाकुर। जम्मू कश्मीर के लिए एक बार फिर से प्राउड की बात है और आप लोगों को सबसे पहले यही कहेंगे कि कमेंट जो है वो आपके रुकने नहीं चाहिए, यानी कि कंग्रेचुलेशंस के कमेंट्स जो है वो थम रुकने नहीं चाहिए। जिस तरह से जम्मू से जो है वो एक makeup artist ने बाहर जाकर, यानी कि जानीपुर, जयपुर राजस्थान में जाकर जो है वो अपनी काबिलियत दिखाई है और बेहतर परफॉर्मेंस दिखाकर अवार्ड जो है वो आप अपने स्क्रीन पर आपने देखा होगा। और ये makeup artist कौन है, ये हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप तमाम लोग इन्हें मुबारकबाद ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि एक makeup artist है और रीना चौधरी इनका नाम है और काफ़ी देर से एक अकेडमी भी ये चला रहे थे, लेकिन वैसे इन्हें एक मौका मिला जो कि जयपुर राजस्थान में, और यहाँ पर Forever Star India award event जो है वो एक करवाया गया और वहां पर इन्हें कई सारे अवार्ड से जो है वो नवाजा गया है। इनसे बात करने की कोशिश करेंगे। रीना जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद।
Thank you ji, thank you so much.
जी रीना जी, क्या कहना चाहेंगे, जिस तरह से आपने जो है वो कभी सोचा था कि इस तरह से आप राजस्थान में जाकर जो है वो इस तरह से जम्मू का नाम रोशन करेंगे?
नहीं, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था। ये तो बाय लक मुझे ऐसा चांस मिला, मुझे अपने परफॉर्मेंस के हिसाब से और मेरा जो इंस्टा प्रोफाइल है इसकी एंट्री की वजह से उन्होंने जो मेरा काम देखा और मुझे सिलेक्ट किया, इसके बेसिस पे ही मैं वहाँ तक पहुँची और वहाँ जाकर मुझे अपनी परफॉर्मेंस दिखाने का मौका मिला।
रीना जी, पूरे जम्मू कश्मीर से जानना चाहेंगे कि पूरे जम्मू कश्मीर से आप ही एक makeup artist वहां पर गए हो?
जी हाँ, बिल्कुल, जम्मू से काफ़ी सारी ऑनलाइन एंट्रीज वहाँ पे गई थी उनको, तो बाकी लक कहो या कुछ मेरा, तो उसके हिसाब से मुझे उन्होंने सिलेक्ट किया, मेरा जो परफॉर्मेंस देख के, जो मेरा पिछला एक्सपीरियंस और साथ में इंस्टा की प्रोफाइल देख के। तो उनको ये था कि वहाँ पे उन्होंने हर स्टेट से कोई एक कैंडिडेट लेना था, तो वहाँ पे जैसे इवेंट चल रहा था मिसेस इंडिया का, तो वहाँ पे हमें जाके अपना जो है शोकेस करने का मौका मिला, अपना टैलेंट।
कितनी देर से आप makeup artist का काम कर रहे हैं?
मैं ये 3 साल से।
जी, कहाँ पर करते हैं वो भी जानना चाहेंगे, ताकि और भी लोग जो चाहते हो कि आपकी तरह जम्मू का नाम रोशन करना है तो वो आपसे मिल सकें।
जी बिल्कुल।
मतलब कहाँ पे आपकी अकेडमी है?
मेरी अकेडमी तालाब तिल्लो जम्मू में है, जो कि अभी मैंने ये छोटा सा एक शुरुआत की थी अपने घर से ही, क्योंकि जब मैं दिल्ली से सीख के आई थी मीनाक्षी दत्त जी से, तो तब जम्मू में कोविड काफ़ी स्टार्ट हो गया था, तो मैं बाहर अपना काम इस्टेब्लिश नहीं कर पाई कोविड के दौरान। तो मैंने एक छोटा सा इनिशिएटिव लिया, मैंने अपने घर से ही लड़कियों को सिखाना शुरू कर दिया। तो बस यहाँ से मुझे ऐसे ही काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला और मुझे फ्रीलांसिंग का मौका मिला। मैं मेकअप ब्राइड्स के भी करती हूँ और यहाँ पे लड़कियों को ट्रेन करती हूँ। मैं तो कहती हूँ इस फील्ड में जिसको, मतलब वही कहते हैं ना, जिसको जो करना है वही करना चाहिए, जिसके लिए जो बना है उसको वही करना चाहिए। मैं पहले टीचिंग लाइन में गई, उसके बाद मुझे पता नहीं कैसे बाय चांस मुझे ये मौका मिला इस लाइन में आने का, तो मैंने यहाँ शुरुआत की अपनी।
इतनी बड़ी अचीवमेंट आपने हासिल की है और जिसके चलते आज पूरे जम्मू को आप पर प्राउड है, लेकिन क्या घर वालों को जब सबसे पहले आपको अवार्ड मिला, आपने किसको बताया?
मैं, ये तो शो ऑनलाइन चल रहा था वहाँ से, तो घर वाले, हाँ, सब ये Facebook पे लाइव चल रहा था, तो सब देख रहे थे। तो मैं अपनी फैमिली का, अपने बच्चों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, जिनकी सपोर्ट से मुझे ये चांस मिला और इन सब की सपोर्ट से मैं वहाँ तक पहुँची।
कभी आपने सोचा था कि आप इतनी दूर जाकर जो है वो अपनी परफॉर्मेंस दिखाने का आपको मौका मिलेगा?
मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था। ये तो कोई भगवान जी की कृपा रही जिससे मुझे इतना बड़ा चांस मिला। और मुझे मेरे हस्बैंड की हर छोटे छोटे, मतलब, मोमेंट पे उनकी इतनी ज़्यादा सपोर्ट रही, मैं बता नहीं सकती आपको।
फिर क्रेडिट किसको देना चाहोगे?
क्रेडिट मेरी फैमिली को, मेरे बड़ों को और मेरे हस्बैंड को, स्पेशली मेरे हस्बैंड को।
तो आगे के लिए क्या सोचा है कि इसी तरह की मेहनत करनी है ताकि जम्मू का नाम रोशन होता रहे?
बिल्कुल, आगे के लिए मेरा यही प्लान्स हैं कि जो लड़कियां इस फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, उनको अगर कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है या कुछ है, वो मेरे से आके मिले, मेरे से जितनी उनसे उनकी हेल्प हो सकेगी, मैं ज़रूर करूँगी।
बहुत बढ़िया बात है जनाब। ये सामने आप अगर अवार्ड्स देखेंगे तो ये रीना चौधरी जी को जयपुर राजस्थान में मिले हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़ा नेशनल लेवल का इवेंट करवाया गया और इस बीच सभी मुल्क भर की जो makeup artist वहाँ पर पहुंची थी, सबको वहाँ पर मौका दिया गया, लेकिन जम्मू कश्मीर से हमारी रीना चौधरी जी वहाँ पर गए हुए थे और जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस वहाँ पर दिखाई और जिसके चलते इन्हें ये अवार्ड जो है वो मिला है। आप लोग कमेंट करके जो है वो इन्हें मुबारकबाद ज़रूर दीजिएगा, ताकि ये जो है वो आने वाले वक्त में इसी तरह से जम्मू कश्मीर का नाम रोशन करते रहें। काफ़ी सारी लेडीज़ को जो है वो कहीं ना कहीं इस तरह से उनकी फैमिली जो है वो सपोर्ट नहीं करती है और उन्हें आगे जाने से जो है वो कहीं ना कहीं उनको रोक टोक करती है।
जी, मेरा उन सभी फैमिली से ये एक अनुरोध है कि अगर आपकी फैमिली मेंबर्स में किसी फीमेल में, आपकी बेटी में कोई टैलेंट है, ज़रूरी नहीं मेकअप को लेके, किसी और तरह का भी टैलेंट है, तो आप प्लीज़ उन्हें अप्रिशिएट कीजिए और उन्हें सपोर्ट कीजिए ताकि वो कुछ कर सकें जो वो करना चाहते हैं।
चलिए जी, माता रानी से हमारी भी दुआ यही रहेगी कि आप आने वाले वक्त में और जम्मू को चार चांद लगाएं और इसी तरह से जम्मू का नाम रोशन करते रहें।
Thank you, thank you so much.
जी जी, रीना चौधरी जी जम्मू से makeup artist हमारे साथ थे और इनका यही कहना है कि अगर आने वाले वक्त में कोई भी अगर बच्ची जो है वो makeup artist में इंटरेस्टेड है तो वो इनसे राब्ता कर सकती है। कोई राब्ता आपका कोई नंबर वगैरह या कोई आपका कोई Facebook का नाम, आईडी का नाम या इंस्टा का पेज?
जी, इंस्टा पे मेरा पेज है रीना वीरेन मेकअप स्टूडियो के नाम से, आप उसको फॉलो करें, उस पे मेरी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं।
बिल्कुल।
तो वो वहाँ से मेरे थ्रू मेरे तक पहुँच सकते हैं। तो उन्हें मेरी तरफ से किसी भी तरह की अगर हेल्प चाहिए तो मैं ज़रूर उनकी हेल्प करूँगी। मैं तो कहती हूँ जिनको कोई फाइनेंशियली अभी सपोर्ट नहीं है घर से, फाइनेंशियली वीक हैं, वो भी मेरे से आके मिलें।
जहाँ तक मेरे से हो सकेगा मैं उनको ट्रेन करूँगी ताकि वो भी अपने पैरों पे खड़े हो सकें।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात इन्होंने कही है, क्योंकि जम्मू की बेटियों के लिए रीना चौधरी ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि अगर किसी को फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी ये मदद अपनी तरफ से करेंगी और अपने इंस्टा आईडी का नाम भी इन्होंने बताया है। और आप लोग अगर इनसे जुड़ना चाहते हैं, इनसे कुछ सीखना चाहते हैं मेकअप के रिलेटेड, तो आप इनसे जो है वो इनके पेज को इंस्टा पर जाकर फॉलो कर सकते हैं और इनसे जानकारी ले सकते हैं, ताकि आप भी इन्हीं की तरह जो है वो आने वाले वक्त में जम्मू का नाम जो है वो रोशन करें। फिलहाल जम्मू को लेकर एक बड़ी ही खुशखबरी की बात थी कि रीना चौधरी जो जम्मू की रहने वाली हैं और इन्हें जो है makeup artist में जो है वो एक बहुत बढ़िया अवार्ड जो है वो मिले हैं और नेशनल लेवल का ये इवेंट जो है वो जयपुर राजस्थान में करवाया गया था। कमेंट बॉक्स में कंग्रेचुलेशन जो है वो जरूर लिखिएगा। कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ नरेंद्र सिंह ठाकुर, जम्मू।